माना सारे कनावरी सो माना दारा सी नीने देखा दीदी कहा है मामी मामी तो खेट में गई है मामा मामा ये जोस मेरे लिए है हाँ तुम्हारे और भारगवी दिदी के लिए जाओना ग्लास देखिया हो ये भारगवी दिदी को देदेना और ये तुम पिलेना ठीक है ठीक है ठीक है मैं समझ गई तुम बार-बार भारगवी दिदी को जूस देते हो मैं चोटी हूँ इसलिए तुमने उस पर नजर रखा है चौकलेट चाहिए न तुम्हें चाहिए तो ज़ल्दी से देखिया जाओ जाओ देदी मामा जूस लेकर आए है तुम्हें अल्ड़ी दो तीन बार ऐसा किया है अगर कुछ उच नीच हो गया तो उच नीच हो इसलिए तो यह सब कर रहा हो भारगवी मेरी है मेरी दोस्त मुझे तो डर लग रहा है यार अच्छा है ना जाबे देदी मैं अभी आई कर रहा है प्रवार्गवी भार्गवी अभी तक सोई क्यों हुई है उठ जा स्कूल नहीं जाएगी चल जल्दी उठ आई आई यह बैठिए बैठिए क्या बोजंग गया अभी तक घर पे ही हो खेट पर नहीं गया क्या तुम्हारी तब यह तो ठीक है ना अरे मुझे क्या हुआ है भाई सहाब मैं बिल्कुल ठीक हूं बाजार जाकर कुछ सामान लाना था वही बैठ के सोचा भारगवी क्या हुआ बेठी क्या हो गया है तुझे सुनिए भारगवी उल्टियां कर रही है तो कोई डरने की बात नहीं है खाना नपस्टे के कारण भी उल्टी होती है एक काम करो उस बच्ची को लेकर आओ मैं नाडी देखकर बता दूंगा सुनो भी भारगवी को यहा हाँ आजा बेटी हाँ दिखाओ को जंगेया मेरे साथ बाहर आओ जिप क्या कह रहे है यह बस एक मिनट में आता हूं क्या हुआ भाई साहब क्या हो गया यह पूछा है तेरी बेटी अभी पेट से है क्या कहने आप बगला गया है क्या मैं सच कह रहा हूं अगर इस बारे में तुम्हारे रिष्टेदारों और गाउवालों को पता चल गया तो तेरी इजब का क्या होगा नाडी सास्त्र में मुझे 25 साल का अनभव है केवल मैं नाडी पकड़कर बता देता हूं कि कि इसको क्या रोग है ये बात तुझे भी पता है मुझे जो पता चला वो मैंने तुझे बता दिया अब तुझे क्या करना है क्या नहीं करना है वो तेरी बेटी है तुही कर सकता है सुना तुमने भाई साहब क्या कह रहे थे क्या बेटी पैरा किया तुमने इसने तो नाक कार दी इकलोती लड़की है सोचके लार प्यार से बड़ा किया इसने मेरी इज़त मिट्टी में मिला दी बरबाद कर दिया सब भुजंग की बेटी आइसकूल जाकर पेट से हो गई यहीं बोलेंगे गाउवाले अब मैं सर उठा के कैसे चलपाओंगा कैसे जिएंगे हम लोग अब जीना मुश्किल हो जाएगा अब देखेगी अगर कल यह मेरी आखों के सामने आई ना तो तुम मेरी लास देखेगी हाँ क्यों किया क्यों किया तुने ऐसा अरे तु मेरी बेटिये कहते हुए शरम आ रही है जब तु पैदा हुई थी तभी मर क्यों नहीं गई मर जाती तु अच्छा हुता तुमें भगवाद कौन सी शाजा दे रहा है तुमें मामी जोड़ तुम भगवी भगवी क्या हुआ तुझे रोक यो रही है तुम क्या बता हुआ तुझे दीपा क्या हुआ बता तो सही कि मैं प्रेग्नेंट हूँ मुझे मुझे तो समझी नहीं आ रहा कि यह सब हुआ कब और कैसे मुझे पैदा करने वाले ही मुझे पर भरोसा नहीं कर रहे अब मैं सोर्या से क्या कहूं दीपा मैं तो उससे नजरे मिलाने के लायक भी नहीं रही दीपा मैंने उससे खो दिया है सूर्या तो अपनी ही दुनिया में खुश था मैंने ही उसके साथ सबर्दस्ति की और पिर उससे प्यार का इजहार भी करवा लिया है दीपा लेकिन अब मैं उसके प्यार के लायक ही नहीं क्या करूं कुछ समझने आरा क्यों भरकवी ऐसे वाथी क्यों कर रही है तुब कोई तुझपर भरोसा गत्व tickets करेगा वो बहुत अच्छा लड़का है वो कभी भी तेरा साथ नहीं छोड़ेगा तो टेंशन मतले अरे हाँ, मैं बताना बूल गई कल सूर्या अपनी मा के साथ नाकपूर जा रहा है उसके काका की बेटी की शादी है उसके जाने से पहले एक बार उससे मिल ले न हाँ सब कुछ ठीक हो जाएगा सूर्या, देख भारगवी आ रही है यह पकड़ में अभी आया जल्दी आ जाना क्या बात है भारगवी? क्या हूँ हूँ? सूर्या, तुम मुझे एक वचन दोगे क्या? एक क्या? सौ बोलो भारगवी, मैं सब नहीं भावंगा तो फिर दो सूर्या, अगर मेरे साथ कोई उच नीच हो गई तो तुम मेरी यादो में मत रहना तुम मुझे भूल जाना ठीक है? ए भारगवी, क्या होगा तुम्हें? तुम्हें देखकर तो वो यम्राज भी भाग जाएगा प्लीज सूर्या, जो वचन दिया है उसे निभावगे ना? आज अप्रेल फरस्ट है ना? ए भारगवी, तुम मजग कर लिए न मेरे साथ भारगवी, मैं चलता हूँ, जैसे मैं आए जाओंगा तुम्हें एक सप्राइज दूगा सूर्या, जब तुम आओगे तब मैं भी तुम्हें एक सप्राइज दूगी सूर्या, माश्टर जी तुझे बला रहे हैं हे, आज भारगवी का बद्द है या, मुझे वहाँ पर जाना है उसके पैरों में यह पायल बांद कर यह फूल उससे दे कर पूरी दुनिया को बताऊंगा कि मैं उससे प्यार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ भारगवी, I love you, भारगवी, I love you ऐसा कहूंगा तो उससे अच्छा लगीगा न, गोपी मास्टर जी आप कहा लेकर जा रहे हो मुझे बताइए ना कहा लेकर जा रहे हो प्लीज मास्टर जी गोपे अब तुभी पूछ लाइन से आप मुझे सम्शान में लेकर रहे हो कोई गुजर गया है क्या मास्टर जी ओ नाके पर रंगा दादा जी बैठते थे ना वो गुजर गया है क्या मास्टर जी ये बोर्ड गिरा हुआ क्यों है अब तो बता दीजे मास्टर जी अब तो अब तो अब तो हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है लक्षमी मैं अब तक तुम्हारे फैसले के बीच में नहीं आई हूँ कभी नहीं आई हुआ है है तुम्हारी मा की तरह वो भी एक और थे इस बात को मत भूलो मत भूलो मिता हुआ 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 है हुआ है हुआ हुआ है अब भी नहीं मैंने तुम से शादी कर ली है आप कुछ बात क्यों नहीं कर रही है मैं पांच मिनट में अभी आती हूँ हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है तुम्हारे बीवी कौफे लेकर आई इस आइए मैं उसका इंतजार कर रही हूँ और तुम अकेले ही उतर आए कहां है वो वो रूम में नहीं है मां रूम में नहीं है फिर कहां गई है वो किचन में गई है किचन में हो सकती है चलो देखते हैं कहां है वो मुझे नहीं पता मां ठीक है उसके नाम से उसको आवास तो दो उसका नाम मुझे नहीं पतमा और रात को क्या हुआ ये भी मुझे याद नहीं है ठीक है आज़ाओ अब क्या करेंगे हम सॉरी सॉरी आप प्लीस जड़िये मत हम लोग टीवी फाइव से आये हैं एक्चली जो शादी कल हुई थी वह असली शादी नहीं थी न वह हमारे चैनल का बक्रा कारेक्रम था हमारे कारेक्रम के पहले एपिसोड में ही जो बक्रा बना है वो आपका परिवार है हमारे चैनल की तरफ से आपके लिए गिफ्ट पाउचर है इस कारेक्रम के बारे में आप कुछ बोलेंगे प्लीज नॉंसेंस क्या समझते हो अपने आपको आप लोग अपने चैनल की टी यार पी बढ़ाने के लिए हमारे आचार विचार संस्कृते की बली चढ़ा रहे हो कि शादी का मतलब दो पवित्र आत्माओं का पवित्र बंधन होता है हमारी संस्कृति पर कलंक लगाने वाली इस प्रोग्राम को देख कर देश के लोग ताली बजाएंगे ऐसा सोच रहे हो आप लोग चपल से मारेंगे आपको गेट आउट गेट आउट गेट आउट एक कि शादी का मतलब दो पवित्र आत्माओं का पवित्र बंधन होता है कि चला जा कि सोर्या संभल कर जाना बेटा मां अब मैं कोई बच्चा थोड़ी हो आजाओंगा अच्छा विश्यू वह बलुन्स मैंने चोड़ी हुए है न कौन सा वो क्या ए धर्ति के सारे बलुन तुने चोड़े थे क्या ए चल उतर क्यों भई उतरना याद के कि सारी थे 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 थ हेलो बलुन मिला क्या तुम्हें फूटी किस्मत चल चल यार मंदीर चलते हैं ठीक है ठीक है टाली किस्क्तक्तक्त करें प्रण्द्द्दे चिनि दीक है प्रॉम्दों दुछी बाधर नचे करता है प्रॉम्दों दुछी मेफने हाहते है मंदिर में भी किसी को बकरा बनाने वाली हो क्या अरे नहीं नहीं मैंने तो उस जॉब से कल ही रिजाइन कर दिया आप एक औरत हो यह देखे बिना यह मैंने आपर हाथ उठाया था कोई बात नहीं इस ओके एक्चली हमारा कॉंसेप्ट ही गलत था कि अपनी संस्कृति को मिस्स यूज किया यह हमारी गलती है सौरी मुझे कहना चाहिए इस ओके ठीक है चलता हूं कि सुनी है आप बोली है आपका नाम जान सकता हूं जिन्होंने पैदा कि उन्होंने नंदिता नाम रखा लेकिन मुझे भार्गवी नाम बहुत पसंद है क्या हुआ मैं माला श्री की बहुत बड़ी फैन हुना एस भी भार्गवी सिंगा फिल्म मैंने दस बार देखी है मैं भी उनकी तरह बनना चाहती हूं यहीं मेरी इच्छा है इसलिए ठीक है मैं चलता हूं अरे सुनिये मेरी दादी कहती है कि अगर एक बार किसी से सर टकराए ना तो एक बार और टकराना चाहिए वरना सर से सींग उग जाते हैं पता है वैसे तो तुम सबको बकरा बनाती हो लेकिन यहां तो तुम्हारी दादी माने तुम्हें ही बकरा बना क्या मंदर के पर मिल फिर बताती हूं चली यार तुझे बुला रही है चल चलते हैं उसने गेट के पास चपल छोड़ी है इसलिए बुला रही है चपल से मार खाना है कि दीकनों के से गुर रहा है देखा गुरू कितना कलरफूल है यह यहीं है गुरू जिसने हमारे कोली को गेट के पास बुलाया था अगर सोड़िया मना कर दे तो भी उसके पीछे पड़ी रहती है एक इतले चली दरा क्या है कि गुरू यह बादल है तो वो भी बादल है यह दोनों आपस में टकराएंगे तभी बारिश होगी क्या इंद्र धनूस मेरे मारने इस नहीं बनेगा तुझे जो करना कर लेकिन ऐसा कर कि बारिश भी हो और इंद्र धनूस भी दिखाए दे है हाँ है लगता है कॉलेज में तु नहीं आए मैं कौन हू पदा है क्या तुझे कई लोगों को यहां से डेलिट कर सकते हैं कुछ लोगों को यहां से भूल भी सकते हैं लेकेन मैं तुझे जिन्देगी भर नहीं भूल सकता क्योंके यू आर माई एन्वी एना मिस्टर डीके थोड़ा सा फ्लेश बैक में चला जा बिटा चलू क्या कौन है कौन है कौन है यह थांक यू सूर्या क्या सोच रहे हो बिटेए सूर्या तुम कितने भी बड़े हो जाओ लेकिन तुम बच्चे की तरही हो मैं चाहे कितना भी बड़ा हो जाओ लेकिन तुम्हारी लिए तो मैं छोटा बच्चा ही रहूंगा ना क्या हुआ बेटा मास्टर जी जो कह रहे थे लगता है वो सच है इस दुनिया में हर इंसान के साथ रूप होते हैं बेटा उसमें से तुमने एक रूप भारगवी का देखा है बेटा बाकी के दूसरे रूप में भारगवी फिर से पैदा होकर जरूर आएगी और तेरी जि यार फिर से जनम लेकर आया है नंदीता की रूप में भारगवी इस जनम में मेरे जिंदेगी बन कर आई है माँ वो मुझे बहुत पसंद करती है आप सो हैपी आप सूरिया एक बार तो मुझे को घर पर लेकर आओ मैं उससे बात करती हूं ठीक है माँ मेरी दादी कहा करती है कि अगर किसी से एक बार सर टक्राए ना तो दुबारा से टक्राना चाहिए वरना सर पे सींग उर्ख जाते हैं पता नहीं मेरी दादी कहती हैं कि अगर किसी से एक बार सिर टक्राए ना तो दुबारा से टक्राना चाहिए वरना सिर से सींग उग जाते हैं पता है सूर्या सूर्या तो फिर उससे प्रेंच अंदेश भेज रहा था तू पहले से फ्रेंच बन गया क्या इसलिए एक ही कॉलेज है सर वो भी कॉलेज आने वाली है चलिए सर हाँ बोल विश्यू बी-म कॉलेज के यहां पर क्या ठीक है मैं आता हूं कौन है बेई यह देवदास पारो को ढूंडते हुए हमारे कॉलेज में आ गया दोस्तों पारो तो ऊपर चली गई इसे भी उससे मिलने के लिए उपर भेज दें चलो ए शाट हटना क्या हुआ मुझे तुमसे कुछ बात करनी है विकी क्यों क्या हो गया रोक क्यों हो रही है तू बताती हूं चलो न यह सब मेरे दोस्त है जो बोलना है बोल विकी मैं प्रेगनेंट हूँ और यह मेरा तीसर महीना है इतनी सी बात के लिए कोई रोता है क्या अगर नौ महीने हो गये होते तो रोती तो अच्छा था अब इसी तीन महीने हुए पांच हेजार दूंगा ना तो पूरा क्लीन हो जाएगा तुम मुझे धोका नहीं दे सकते विकी तो मैं उससे शादी करनी होगी देखो अगर तुम तुम त्रोपदी बने के लिए तैयार होतो बता दो फिर हम सब लोग मंगल शुत्र बांदेंगे गुरु सबने अगर मंगल शुत्र बांदा तो हम सब को इस का सा सोना पड़ेगा ड़ा सुना पड़ेगा मैं सुलाओंगा एए कौन है तू उस द्वापर युग में द्रावपदी को बचाने के लिए आने वाले शिरिक्रिष्ण भगवान हो और इस कली युग में मैं ही इसका परमात्मा हूं सुन्या गुरू इस दुनिया में ऐसे भाई भी होते हैं क्या गुरू सुलाओं का बुलत है ना मैंने तुम लोगों को वैसे तुम लोगों को सोने का बड़ा शॉग है ना तो ठीक है सुला देता हूं तुम सब को लंबी नींद सुला देता हूं किया दो आजसे तुमसी पाल करता ही अए लोगों को किया कि तुमसी अढ़ीन तष毡 व उप सकतॉए है ब ल bevor पर टामरा ऑफakah और सुप्झमें अए प्या Championships प्लुड प्लुड ़ог Ó और है! अँड़ हएं स्दिए हुआ है अगर तु लड़की से प्यार करता है तो उसको आने के लिए पूछना नहीं बल्के मैं शादी करूँगा ऐसा बोलना चाहिए उसके साथ गंदी बात नहीं करनी चाहिए और अगर के साथ शादी करूँगा ऐसा बोलना चाहिए उसे अपने पास रखूँगा ऐसा नहीं बोलना चाहिए और तो देवी का धर्जा देना चाहिए वेश्चा कहकर नहीं बुलाना चाहिए और से प्यार करूँगा उसके साथ शादी करूँगा और की पूझा करूँगा और बेन क्या बुलती है और के बारे में इतना बुरा सोचने वाले के साथ मैं शादी नहीं करना चाहती बहिया मैं इसे भूल जाओंगी और की तुलना इस धर्ति मांसे की जाती है और वही और अगर तुझे पसंद नहीं करती तो तो इस धर्ति पर रहने के लायक नहीं है पहले से मरे हुए तुझ जैसे इनसान को और मारू त तो मर्ज जातिका अपमान होगा चाल निकाल यहांसे आज़ा कि क्या चाहिए माल चाहिए तुझे चल जा अंदर मैं आप कहें इंतजार कर रही थी आईए मैं प्ली एकाल झाल फे घजडर है आईए तियार चरही आईए बया है कि अगी में दोप जोरी हुआ जोगा है लगार को अरूज कि अगना सब फिरा ही दो खेसे लिए दजाने में ने पेर राद को फिर बंचितरक चाहिए अल्यर विजिक अज़ता को से लिए की एग खाया है लिएकशेपर बारी चाई जो पैक चाहिए वादा को जो बार है इतने दिनों तक मेरे उपोजीशन में कौनी था तर मैं बोर हो गया था फर्स्ट इनिंग होने के बाद सेकंड इनिंग में तू मेरे अपोनेंट बन कर आएगा तो मैं बैटिंग नहीं करूँगा ऐसा लगता है क्या तुझे मिस्टर डीके फर्स्ट इनिंग होने के बाद सेकंड इनिंग में बैटिंग चेंज होनी ही चाहिए यार अभी बैट मेरे हाथ में और जो मैं 6 मारूंगा न उसे पूरा स्टेडियम हिल जाएगा यू नोट डीके मेरे सामने आने से तो हाथ ही भी डर जाता है तू की स्खेट के मूली है मैं बचपन में खेलने की बजाए उड़ता था इसलिए अभी तक जिन्दा हो और तूने मुझे सही उम्र में छेड़ा है अभी तू यम के कदमों में जाटेगी चलू क्या बहुत अच्छा था यार एक टाइम क्या हुआ मेरे घड़ी नहीं चल रही है रुप गई है लगता है बैटरी खराब हो गई बेरे पास बड़ी वाच है दूंक्या क्या हुआ शरीद में खुज़ी हो रही है क्या क्यों तू आके खुजाएगी एए बखवास बंदकर इसकी रेगिंग करूंगा तो तू आएगी तेरी रेगिंग करूंगा तो वह आएगा अंपरल carbs क्या क्या रेत्युक्या द्लात roommates संबंद है वी तूर में संपंध है वो मेरा दोस्त है सिर्फ इस जनम में लाए फिर Scr साथ कम तक मेरा दोस्तला का बीच में आया ना तो तो हम दो मर जाएगा फे हाइए है पाप मैं आप से कुछ बात करना चाहता हूं कर सकता हूं बात करने के बाद किस करना चाहोगे तब भी मैं मना नहीं करूंगी कर सकते हो नशिडंडे के पूप फॉन करो के ना मजहें कि ईसे पुटि की बिजनेस बिजनेस करते रहते हो बेटि के तरफ भी थोड़ा द्यान दो क्या बोलुट रहे हूं तुमने मुझे इतना गयर जिम्बेदार इंसा समझ लिया है क्या हां इसकी एजुकेशन एक अच्छे लेवल तक पहुंच जाए तब तक मैं चुब बैठाओं कितने अच्छे लड़के मैंने इसके लिए देख रहे के तुम्हें पता भी है एक अमेरिकन कंपनी में काम करता है बहुत ही भोले-भाले और अमीर लोग है वो हर्तर ऐसे संपन भी और क्या चाहिए डाडी आपको लगता है अमेरिका आकाश में है वो भी तो धर्ती पर ही है ना है मैं जस लड़के से शादी करूंगी वो कस्तुरी गाओं का होना चाहिए मुवनेश्वर मंदिर के पास पला बढ़ा होना चाहिए वो इंडिया का ही होना चाहिए सुना तुमने मेरी बेटी ने किसी कवी कि तरह बात करना शुरू कर दिया है ऐसे लड़के को आखिर हम कहां से ढून कर लाएंगे ये बताओ क्या हुआ अरे बैट से बेटा अरे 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 शर्म आ गई हो बोलो सुर्या क्या बात है लगता है तुम बहुत ही अपसेट हो ये बड़े लोग ना ऐसे ही होते हैं जिससे प्यार करते हैं उसे छोड़कर किसी और को पसंद करने की बात करते हैं क्या हुआ लड़का पसंद नहीं आये क्या मुझे उसकी बात ही नहीं करनी अच्छा सूर्या तुम लव मैरेज करना चाहते हो या अरेंज मैरेज मुझे तो लव कम अरेंज मैरेज पसंद है और तुम्हें? मैं तो डेफिनेटली लव मैरेशी करूंगी मम्मी डाडी नहीं माने के तो भी चलेगा मैं तो भागने के लिए भी तैयार हूँ बस उठा कर ले जाने वाला लड़का चाहिए कमाल है लड़कियां बहुत फास्ट होती है यह तो मैंने सुना था लेकिन इतनी प्रेम लोग में घुमाए नहीं तो भी चलेगा पर तुम मेरी रानी हो यह कहकर मुझे अपने पास रखे राजा नहीं होगा तो भी चलेगा पर रामचंद्र जैसा होना चाहिए योधा नहीं होगा तो भी चलेगा बस श्री रामचंद्र जैसा होना चाहिए क्यूट नहीं होगा तो भी चलेगा बस थोड़ा रोमैंटिक हो गोपी कृष्ण नहीं होगा तो भी चलेगा पर थोड़ा सशरार्ती होना चाहिए अखेला रहेगा तो भी चलेगा पर दो दो लड़कियों से शादि करेगा ये बिल्कुल नहीं चलेगा पूरी तरह रवी चंदरन चैसा क्रेजी होना चाहिए अगर रवी सर की कॉलिटी चाहिए तो उसका ओर्डर तो भगवान को यह देना पड़ेगा क्यों तुम मर्द नहीं हो क्या क्या हुआ कई मेरी टांग तो नहीं खीच रही हो तुम ही ने तो कहा था कि लड़कियां बहुत फास्ट होती हैं प्यार करोगे क्या जब प्रेम लोग से खुद बखुद बुलावा आ रहा है तो कौन सा लड़का उसका किस्सा बनने से मना करने मला है खुशी देने वाली खुश्बू अगर तुम बन रही हो तो बेखौफ रहने वाला पती बनने के लिए मैं पूरी तरह से तयार हूँ तो क्या अपने कंदे पर उठा कर ले जाने वाले सिपाही तुम ही बनोगे लगता है शहद लेकर अगर में रागी के फिल्ड में आ गया ना तो चुपचा बैट कर बात करने वाला कोई अन्या नहीं हूं मैं किस करने में भी मैं बाप हूँ और शहद को चखने में भी उस् प्रेस्ट नहीं है तुम्हें तो प्यार के बारे में बहुत कुछ पता है चलो टाइम हो गया नेस्ट अपिसोड में कंटीनियू करेंगे बाए बाए गॉटनाइट कि rap कि दो जस एपन्छी है? क्ईुट अग्रॉ़ अग्रक और ठायू रख यहार को ऑन्रेश पीलि को अभर को अग्रक्ट यू यूदी भी नग्र को अग्रॉत यूदी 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 कि अधर क्या चल रहा है कंड़ राज्जोसव चल रहा है यार आज त्या कंड़ लोगों के साथ खेल रहे हैं अब यंड़े के साथ खेलेंगे चल रहे है कि अब बाई कंड़ लोगों के साथ मत खेलना अब बाई कंड़ लोगों के साथ मत खेलना कि अब कर दो यूँ है घुँ कौन है बेदू हाथ में पकड़ा जंडा देकर पताने ही चल रहा है क्या कि मैं कौन हो चल फिर भी बता देता हूं जिस मिट्टी में कस्तूरी की सुगंध होती है जिस पानी में तुंगा भद्रा काविरी की मिठास होती है जिस हवा में श्री गंध का परिमल होता है उस गाओं को करुनाडू कहते हैं यहां जनम लेने वाले हर इंसान को कन्नडिका कहते हैं देख क्या रहा हो मारो इसका हम गन्णडवासी है ये धर्ती हमारी मा है पानी मांगोगे तो शर्पत देंगे बैठने के लिए जगे मांगोगे तो सोने के लिए जगे देंगे सोने के लिए जगा दी तो जो नहीं करना चाहिए वो करनी की कोशिश करोगे तो छाती भाड़ कर खोन पी जाएंगे दोस्ती का हाथ बढ़ाओगे तो शान्ती जगड़े के लिए खड़े हो जाओगे ना तो क्रांते मैंने तभी आगा किया था कि कन्नड लोगों के साथ मत खेलो हर कन्नड की आवाज में शेर की दहार है सिर्फ वो दहार सुनकर ही तुम हिल रहे हो अगर खेलने की कोशिश करोगे तो घूम जाओगे और जाओगे हो अचसा कि आगे वे जाओगे एक धिए हाज में तो कि अी। करेंग अप, बारो! जब ढूको שसे थे zelf Rule Bent한 और टो झारो ठत्युश्पिंदरे कली शरन झारो टो जिया हो 我 जए फैंठक हुश उ़े बगज मुनूब भी Crew कर दो ज हो पो एजा बढ़ आज़ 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 कर दोब घंचाने हैं जऑने हैं कि अवाओ सर दो गजार का वे घूत अवाओंने दोड़ में ख में आवाओंने ग्राभता इस स्वार भी часто कि अजी चाह कर दो एका तो भी हैं... सूर्या इस बलून में मेरी सांस भरी है सांसे चलने ता किसे बजा कर रखोगे सूर्या इस बलॉन में मेरी सांस भरी हुई है तुम्हारी सांस चलने तक इससे बचा कर रखोगे क्या कि पर अज़िए जो बीज़? भी! हुआ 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 है हुआ हुआ है एक मामुली बलून के लिए तुने अपनी जिन्दी की दाव पर लगा दी तेरे लिए तो एक मामुली सा बलून है है लेकिन मेरे लिए मेरी सांस है मेरी सांस है सुर्या कल वैलन्टाइन्स टे है तो मुझे प्रपोज करोगे ना कल नंदू इस दुनिया में आज तक किसी प्रेमी ने प्रपोज नहीं किया होगा एसी जगह पर मैं तुम्हें प्रपोज करोगा हाँ गुरू, आज हम लोग इसे सबक शिखा कि दो के ही रहेंगे, क्या बात है खोली, अच्छी लड़की ढूंडी है तुने, भाई, यही सूरिया है, होई, हमारा भाई कौन है पता है क्या, तुम जैसे चेले जिसके बगल में खड़े हो, यह देखकर पता नहीं चलेगा, कि यह एक नंबर का गुंडा है, अपने एरिया में खुद की एक धाक क्रियेट करके, बाॉर्डर बना कर जीने वाला सड़क चप गुंडा है तुन, बिना बाॉर्डर क्रियेट किये, पूरी दुनिया में हवा की तरह घूमने वाला प्रेमी हूँ मैं, तेरा खेल तो सिर्फ बाॉर्डर तक होता है, अगर भार आगया तो त यहां कहीं भी जाओं, वहां प्यार करने वाले साथ में रहते हैं, साथ में रहकर मेरा ख्याल रखते हैं, वैसे इस शहर में तुम जैसे गुंडे ज्यादा से ज्यादा दस या बीस मिलेंगे, लेकिन मुझ जैसे प्रेमी एक एक कॉलेज में कितने होंगे ये देखना चात है कि अरे तुम फूल लेकर आओगे तो हम लोग डर जाएंगे क्या हम लोग काटने वाले हैं काट के रख देंगे काटने के लिए हम कोई बकरे नहीं है प्रेमी लोग है प्रेम लोग मूवी में रवी सर ने सिर्फ प्यार करना नहीं सिखाया इस दुनिया से डरो मत यह भी सिखाया तुम जैसे लोग अगर हमारे पास आएंगे तो जंग लड़ने के लिए हमें फिर इस दुनिया की किसी भी डिक्ष्णरी में ढूण लो वहाँ गुंडा नाम का शब्द नहीं मिलने वाला नामों निशान मिटा देंगे गुरू वो एकदम सही बोल रहा है गुरू प्रेमियों के बीच में नहीं आते हमारी दुनिया अलग है और उसकी दुनिया अलग उसकी बात मत सुनो गुरू मुझे लाइन मारनी ही है वो सही बात कह रहा है प्रेमियों के बीच हमें नहीं जाना चाहिए एक जमाने में तुम्हारा भाई भी तो प्रेमी था मेरा भी एक फ्लैश बैक है दोस्तों ये मुझे दो इतना तेज हथियार तुम्हारे सामने से गुजरा फिर भी तुम्हारी पलके नहीं जपकी और हाथ पैर नहीं काम पे यही मर्दानगी है दस साल पहले ये मर्दान की मुझे में होती तो मेरी जिन्दगी कुछ और होती आज इस हथियार के वज़े से मेरी जिन्दगी बरबाद हो गई है गुरू इस हथियार से किसी को खत्म कर सकते हैं लेकिन प्यार की दुनिया नहीं बसा सकते जा गुरू, एंज्वाए कर दोस्त, कितना ट्राय किया लेकिन ये पटती ही नहीं है हमारे गुरू के हाथों नहीं पटी, तो तुस्से क्या पटेगी, चल ए, ऐसा कोई नहीं जो मेरे सामने ठीक पाए एक आख मारूँगा ना तो लड़कियों के लाइन लग जाएगे सुर्या, कहां लेकर जा रहे हैं मुझे बताता हूं, चलो कौन है ये? मेरी भारगवी, ये मेरा दिल है और तुम मेरी धटकन हो मैं तो सिर्फ एक शरीर हूँ, जिससे आप दोनों मिलकर चला रही है इस दुनिया में किसी प्रेमी ने प्रपोज नहीं किया होगा ऐसी जगा पर मैं तुम्हें प्रपोज करूँगा ऐसा मैंने कहा था ना, वो जगा यही है मुझे यसा लग रहा है कि मुझे बहुत भूग लगी है अच्छा तुम्हें हाथ से खाना कि लाओं मुझे किस चाहिए यह तो बहुत मुश्किल है लेकिन मुझे बहुत पसंद आएगा मुझे शरम आ रही है अगर तुम ऐसे ही सताओगे ना तो मुझे बहुत दुख होगा यह तो गलत बात है ना अपनाने के बाद तो गल्ती करनी ही पड़ती है ना ये पागलपन है जब तुम किस दोगी ना तो सब समझ में आ जाएगा तुम सब लड़के एक चैसे होते हो क्या लड़कियों को ऐसा शक क्यों होता है इतनी जल्दी क्या है तुम्हें अब उस चीज की जल्दी तो होगी ठीक है मिस्टर मैं देती हूं संभाल का रखोगे ना इससे जदा मुझे कुछ नहीं चाहिए था अब हो गई मेरी जिन्दगी है पावान मेरा शरीफ लड़का चलो चलते हैं हाँ हाँ लो आगे तुम्हारी बेटी काहन है वो पता नहीं जी अच्छा चलती हूं पुम्हारी था हुआ हुआए था था रहा हुआ है पापा है माह नंदू ये वही लड़का है क्या कौन पापा तु मो race नटकें से प्यार करती क्या ये वही लड़का है वहीं जो तुम्हें अभी बाइक पर छोड़ कर गया है हुथ जी पापा कितनी हिम्मत है तुझ में अपने माँ बाप के सामने बैठके प्यार की बाते कर रही है तुम चुप हो जाओ, मुझे बात कर लेने दूस्से सुनो बेटा, सबसे पहले तुम्हें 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 बविश्य के बारे में सोचना चाहिए मैंने तुम्हारे लिए कितना अच्छा लड़का दिखा है तुम्हें अंदाजा भी है वो अमीर खानलान का है पढ़ा लिखा है खुबसूरत भी है और अच्छा काम भी करता है बिठा और वो तुम्हें अपनी पलकों पर बिठाके रखेगा ये बात में बहुत अच्छी तरह जानता हूँ अगर तुम उससे शादी करोगी तो वो तुम्हें एक रानी की तरह रखेगा पापा आपने जो लड़का पसंद किया है उसके पास बहुत जायदाद होगी ली पर इस तरहते के पास मेरे लिए। बहुत सवा प्यार है आप लड़का बात पैसे वाला होगा लेकिन ये बहुत गुणवान है कि पापा मेहल की रानी बनाने वाले राजा से ज़दा दिल की रानी बनाने वाला राजा मुझे चाहिए प्लीज पापा सूर्या को मुझसे दूर मत केजिए न प्लीज सूर्या पापा प्लीज पापा हें ठीकी ठीकि जैसे तुँभारी मैंसे बीटे तुम मेरी बेटी हो और मैं ये बात अच्छे तरह जानता हूँ कि तुम ऐसी कोई गलती नहीं करोगी ठीक है मुझे कोई एतराज नहीं अरे यह आप क्या बोल रहे हैं इसकी बाते सुनकर आप अच्छे लड़के को छोड़ रहे हैं वैसा लड़का बात को समझो लड़का कैसा है उसका स्टेटर्स क्या है उससे कहीं ज़्यादा वो मेरी बेटी का कितने प्यार से ख्याल रखता है वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा माईने रखता है बेटा तुझे उस पर पूरा भरोसा है ना हाँ पापा ठीक है तो फिर मैंने में डिसिजन ले लिया है आप बाप बेटी को जो करना है वो करो मेरी इस घर में सुनता ही कौन है देखो ना पापा अभी यह ज़रा गुस्से में चार दिन के बाद ही अपने आप शांति यागी तो खुद देख लेना चलो ठीक है बेटा सुना कल ही हम लोग लड़के के घर पर जाकर एंगेजमेंट फिक्स करके आ जाएंगे क्यों थैंकियो पापा थैंकियो सो मच रुक चाओ तुम कवन है बेटा मेरे साथ घर बसाकर किसी और के साथ सगाई करते विदम शरम नहीं आई जो बच्चा मेरे पेट में पल रहा है उसका बाप कौन है क्या बताओंगी उसे अरे यह क्या बोल रही है सूरिया यह कौन है तुम इसे जानते हो क्या खड़े-खड़े क्या देख रहे हो, बात करो उन से. ए, यह जो बोल रही है, उसका जवाब दो. यह जूट बोल रही है, नंदो. इसका और मेरा कोई सम्बन नहीं है. विना सम्बन के, तू वहाँ आता था क्या? बिना सम्बन के, इसके पेट में बच्चा कैसे पल रहा है? यह सब क्या है, बेटा? मेरा विश्वास करो, नंदो. सच बोल, तू वहाँ पर आता था यह नहीं? क्या यह सच है, तू वहाँ जाते थे? सच है क्या? हाँ, सूर्या? यह सब क्या हो रहा है? नंदू दरसल वूदू कुछ मत कहो क्या कहा करते थे तुम? कि औरत की इज़द करना जरूरी है प्यार भले ही कम क्यों ना हो लड़की से कहना चाहिए, मैं तुम से शादी करूँगा यह नहीं कि मैं तुम्हें झीन लूँगा औरत को देवी समझ कर उसके पूजा करनी चाहिए कभी वैश्या नहीं कहना चाहिए यही कहते थे ना पर आखिर में क्या किया तुमने? क्या किया तुमने बोलो? नंदू, नंदू बिटी को सम्झाओ उस दड़की के साथ संबन बना कर उसके साथ संसार बसाकर उसके पेट में जो बच्चा पल रहा है उसका बाप बन कर मुझ से शादी करने चले थे तुम मेरा भरोसा करो, प्लीज नंदू तू? बेटा, सु मेरी वाच्चन सूर्या, आखिर तुमने इसके साथ ऐसा क्यो किया अब तुम्हें समझ में आया कि मैं कौन हूँ बारगवी मेरी बड़ी बेहन थी मेरे काका को तुम पसंद नहीं थे लेकिन अपनी बेहन के लिए मैंने उन्हें मना लिया था मेरी बेहन कहा करती थी कि इस पूरी दुनिया में सूर्य सबसे अच्छा इंसान है उसका प्यार ऐसा है कि पूरी दुनिया उसके प्यार को तरसेगी और ऐसा लड़का उससे प्यार करता है इस बात पर मेरी दीदी को गर्व था मेरी दीदी आप इस दुनिया में नहीं है मैं उन्हें खो चुकी हूँ मरते वक्त वो मुझसे कह गई कि सूर्या को अपनी जिंदिकी में ले आना इंद्रधनुष की तरह उस दिन से पागलों की तरह पागलों की तरह मैं तुम्हें ढूनने लगी अपना घर, अपने माबाब सब कुछ भूला कर मैं तुम्हें पाने के लिए तुम्हारे प्यार को पाने के लिए उसी कॉलेज में आड्मिशन लेने चली गई जहां तुम थे लेकिन मैं नहीं जानती थी कि किस्मत में क्या है फिर एक दिन तुमने मेरे गड़े में मंगल सूत्र बांधा कि यह सगाई तो बस मैं ममी पापा की खुशी के लिए कर रही हूं लेकिन हमारी शादी तो कब की हो चुकी है ना कि अब इसकी सजा मैं तुम्हें क्या दूंगी तुम्हें पता है तुमने जिससे शादी की वो जिन्दा है लेकिन फिर भी तुम पूरी जिन्दगी अकेले ही रहोगे तुम मेरी नजरों के सामें से दूर हो जाओ चले जाओ यहांसे है चाले जाओ नहीं है अंके फाड़ के क्या देख रहा है हाँ तुछ यहां से जाएगा जद धक्क्राव कि यहां से निकालों श्यांत जाए शांत जाए बेखे जाओ इसे के चलू बेटा आण वचर झूचर झूचर झूचर, झूचर झाल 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 दस मिनिट पहले मुझे लग रहा था कि मैं मर चाहूं लेकिन अब जीने का मन कर रहा है और यह सिर्फ तेरी वज़े से जो भगवान दिखाईनी देते हैं उन्हें हम प्रणाम करते हैं प्रदक्षिना लगाते हैं और उनसे मननते मांगते हैं उप्वास अबरत सब कुछ करते हैं उनके लिए कितने बड़े पागल होते हैं ना और आखों के सामने तेरे जैसा भगवान है यह हम भूल चाहिए सुर्या लगता तुने ज्यादा पी लिया यार मैं भगवान के साथ डिसकुशन करना हूं यार कि लड़की के चक्कल में ऐसे होता है कि मुझे तोड़ी सी बात करें चलो प्रेमी का दूर हो जाए तो दारू नस्दीक आ जाती है और दारू पास आजाए तो प्यार दूर हो जाता है तेरे चक्कर में बर्वाद हो गया तेरी वजह से जिससे प्यार करता है तो है वह दूर हो गई कि प्यार करने वाली पास रहकर भी दरदी दूर जाएगी तो तक्लीफ देती है लेकिन यह दारू ऐसा नहीं करती है यह हमारी परमात्मा एंगाड यह दूर हो यहां पास हो सुख ही देती है कभी दुख नहीं देती है समझा कैरे पागाल ओके बोट सम समझ गया बॉस लगता है आज कुछ ज्यादा ही हो गई है लेकिन तू नाराज मत हो तू नाराज नहीं होगी यह मुझे पता है क्योंकि मेरे दर्द को कम करने वाली परमात्मा तू ही है तेरे पोजिशन यहीं पर हैं यू डोंट वरी मुझे तोड़ा सा काम है मैं बाद करके आजाता हूं कि मुझे आपने क्यों पैदा कि मैंने आपको एप्लिकेशन दिया था कि मुझे पैदा करो दुनिया की सारी खूबसूरती लड़कियों को देखर वो देखकर पागल करने के लिए हमें पैदा किया है ना आपने बहुत खतरनाक हो आखतरनाक हम तो सिर्फ नाम के लिए मर्द हैं लेकिन लड़कियों के सामने वेस्ट बॉडिंस जितना हम दिल लगाते न उतना ही हम करें दर्द में उतना है कि विश्णो परमात्मा श्री कृष्णा के अउतार है जब द्रौपदी मुश्किल में थी तो आपने उसकी मदद की थी जब भी लड़की बुलाएगी तो आप आज होगे हम जैसे लड़कों का दिल भी टूटकर विखर रहा है भगवान क्या करें तीन आख वाले अगर आपकी तीसरी आख खोल दी जाए तो पूरी दुनिया भस्मा हो जाएगी आव मुझे भी भस्म कर दो ना कर दो ना नहीं कर सकते ना मैं जो सवाल कर रहा हूं उसका जवाब तो आप तीनों के पास भी नहीं है ना कर दो कि असलिप हो गया ऐसा सोच रहे हो गया लाइफ में अगर स्लीप हो जाओ तो क्या होता है यह मैंने दिखा दिया सुरिया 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 उठना उठना गोफी ने फोन किया था मास्टर शी घुजर गया चल चल ना चल भाई चल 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 लाइब सुरिया कि अपको आखरी बार देखने का सवावा कि उस भगवान ने मुझे नहीं दिया आप दोनों ने मुझे दोका दिया मास्टे जी उस भार के विने मुझे प्यार का मतलब भी पता नहीं था और मुझे प्यार को जगा कर जब उसे पौधे से पेड़ बना दिया तो मुझे छोड़ कर चली गई और आप सिंदेगे में तुछे हाथ पकड़ कर मैं चलाओंगा आकाश के चमकती सितारे की तरह बनाओंगा ये कहकर आप भी मुझे छोड़ कर चले गए ना मस्टे जी मेर अपने शिशे को अपने अनाध कर दिया माज चाहिजी अनाध कर दिया अपने बोपी ये भारगवी कौन है भारगवी एक इंद्र धानुश है अरे यार जब देखो तो ही जीता है मुझे नहीं खेला ये सिना ए सुर्या चलो स्कूल का टाइम हो गया है आजा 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 अब जी सारे खेल में आपका शिशी ही जीतता है आपके शिश्य को कोई नहीं हरा सकता ये पागल मैं नहीं हूं क्या कि अ कि अ कि अ कि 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 देखा तुने मैंने तुससे कहा था ना हमारे आने से पहले ही है सुर्या का इंतजार कर रहे होगी अगर तुने जल से जल सुर्या को प्रपोज नहीं किया न तो देख लेना ये उसे उठाकर ले जाएगी जरा ये बैक पकड़ में आती हूं कि अठाकर ले जाओंगी ए दीपा मुझे तो लगता है आज इस चंद्रिका का मुर्डर कर दूंगी मैं अरे यार यह सब सपने देखना बंद कर दे क्योंकि जब तक यह भारगव यह तब तक यह पॉसेबल नहीं चलो अब क्लास का वक्त होगे आंदर जाओ कि मास्टर जी इस दुनिया में सूर्या के लिए सिर्फ भारगवी है मैं और किसी को आने नहीं दूंगी ओके इसके आगे हम कल कंटीनू करेंगे नियोटीचर अच्छी है नो के लिए अच्छी ज़र्णा पीछे अब लाइक नब तु यह उतन है चाइए चंद्रिका तुम जाओ यहां से क्या भारगवी स्कूल खत्म होने में अभी तीन मेने बचे हैं फ्रेंड्स बनकर तुम नहीं रह सकती हो गया ऐसे जगड़ा क्यों कर रही हो सब तुम्हारे लिए ही तो कर रही हूं नहीं कुछ नहीं जाओ चलो क्लास में हो एई सूर्या तुम्हारे लिए छोटा सा जगड़ा क्या पूरा युद्ध लड़ने को तयार हूं तुम्हारे लिए सिर्फ यह भारगवी है अब देख गुट शॉट इसका सिर्फ यही गुट शॉट है भारगवी के सामने ठुस मुद्धापूर के लड़के से तु प्यार करती है क्यों हमारे गाउं में लड़के कम पड़ गए देख्या है क्या है बे बहुत जादा बोल रहे हैं तुम लोग है कुम्मी उस दिन दिया था वो कम था क्या अरे माताजीत मुझे नहीं पढ़ना तिरी चक्कर में रुकना कहां जा रहा है देख बारगवी तु अमारे गाउं की लड़की है इतनी असानी से नहीं जाने देंगे तुझे ए तू कॉन होता है बे मुझे रोकने वाला ए डीके के सामने आवाज उची नहीं डीके क्या ह तो मेरे खून में भरा हुआ है जिस देश में जासी जैसी रानी हुई उसी देश की एक रानी मैं भी हूँ समझा अभी चपल उतार कर एक मारूंगी ना तो आवाज की गूंच सुनकर पूरा तेश ताली बजाएगा समझा क्या क्या यार तु छुप क्यों हो गया मैं कौन हो इसे बताना ही पड़ेगा जो बुजंग जी क्या बात बोलिए मास्टर जी आप हमारी जाती के होकर भी किसी और जाती के लड़के को अपना शिश बना बैठे हैं आपको थोड़ी सी भी अकल नहीं है क्या बुजंग जी सुनिए मुझे ग्यान दने की कोशिश मत कीजिए सुनिए महाशा है जलने वाले सूर की कोई जात नहीं होती पानी की कोई जात नहीं होती लहराने वाली हावा की कोई जात नहीं होती खाने वाले अन की कोई जात नहीं तो फिर इंसान के लिए ये जाती-पा वो सब तो ठीक है, लेकिन आप इतनी दूर क्यों आए हैं। ओ, मास्टर जी, गुरू के हिसाथ से शिष्य बनना है तो, योग्यता, योग्यता चाहिए उसके लिए, यही बात समझाने के लिए इतना बड़ा प्रवचन दिया आपने मुझे, हां? देखिए, गुरु भक्ती, गुरु निष्ठा, गुरु तत्व के आदर्शों का पालन करने वाले बहुत सारे शिष्य मिले होंगे, लेकिन ये उन समय सबसे अच्छा है, मेरा शिष्य सूर्या, वो क्या है, वो मैं अच्छी तरह जानता हूँ हाँ, हाँ, उसने जो किया है, वो आप खुद देख लीजिए, लीजिए ये तुम्हारी बेटी की घलती है, सूर्या की नहीं है, चाओ तो अपनी बेटी से पूछ लो ए भारगवी, तुमने मेरी मान मर्यादा सब मिट्टी में मिला दी, घर पे आब बताता हूँ हाँ, तो आजाओंगी न, और कहाँ जाओंगी मैं, भाग कर जाओंगी तो बोल कर जाओंगी क्या यार, तो ऐसे बात कर रही है अरे, ऐसे ही तो बात करनी चाहिए, जिसके साथ पुरी जिन्दिकी गुजारनी है, उससे हमें खुद चुनना चाहिए मास्टर जी सही पुछते हैं, मास्टर जी, प्यार करना गलत है क्या? अरे, मैं तो ऐसी कोई फिल्म देखना पिलकुल ही भूल गया फिर भी आप इस गाओं के मास्टर है मैं अभी आता हूँ मास्टर जी, जवाब दिये बिना ही जा रहे है घर पे जाकर अपने पिताजी से खुद पूछ लेना वो बता देंगे उससे बेकार के सवाल कर रही है अरे, गोपी ये चंद्रिका और भारगवी यसे जगड़ां क्यों करती रहती हैं? वो क्या है? वो सब तेरे लिए करती हैं, यार मेरे लिए? वो क्यो? सच बताओ सूरिया तो वो दोनों तुमसे सिक्स स्टेंडर्स से प्यार कर रही है अब ये दोनों लड़किया आगे क्या-क्या करेंगे ये तुझे पता चल जाएगा चल सूरिया गुद मॉर्निंग मेडाम गुद मॉर्निंग, सिट डाउन आज मैं अपने सब्जेक्ट का टेस्ट मार्क्स बताऊंगी चंदू, 25 में से 10 रमेश, 25 में से 13 मिले है भाग्या, 25 में से 11 मिले है सूरिया, 25 में से 25 मिले है चंदरिका, 25 में से 17 मिले है दीपा, 25 में से 19 मिले है भाग्यवी, 25 में से 24 मिले है भाग्यवी, स्टैंड अप 25 क्वेश्चन के सही-सही आंसर्स लिखने के बाद मैंने देखा कि तुमने एक आंसर कट कर दिया ऐसा क्यों? कन्फूशन हो गया था मैम मेरे सब्जक्ट में किया थो ठीक है लेकिन सारे सब्जक्ट में तुम ऐसा ही करती हो ऐसा क्यों? मैम, मैं सच में कन्फूश हो जाती हूँ दोस्त, वो एक्दम जूट बोल रही है ये सब वो तेरे लिए कर रही है ओके, एक काम करो, बाहर आओ अभी बताओ भारगवी, ऐसा क्यों कर रही हो तुम? ये सब मैं सूरिया के लिए कर रही हूँ, मैम सूरिया के लिए कर रही हो? क्या मतलब है इसका? मैं सूरिया से बहुत प्यार करती हूँ, मैम उसके चेहरे पर अगर मुस्कराहट ना हो तो मैं बेचैन हो जाती हूँ मैम पूरे स्कूल के लिए मैं भले ही भारगवी हूँ पर सूर्या के लिए मैं उसकी धर्ती हूँ मैम आपने स्वाभी मान मूवी देखी है क्या मैडम? उसमें रवी सर पढ़े लिखे नहीं है, महालक्षमी माँ पढ़े लिखी है उन दोनों के बीच एक छोटी सी मिसंडरस्टानने के वज़े से दोनों में डिवोस हो जाता है मैंने चाहते कि मेरे और सूर्या के बीच ऐसा कुछ हो मैं चाहते हो कि सूर्या हमेशा मुझसे एक स्टेप आगे ही रहे यहीं मेरी इच्छा है यह किस तरह का प्यार है तुम्हारा, इस दुनिया में ऐसा भी प्यार होता है मुझे आज पता चला, सूर्या तुम्हें जरूर मिलेगा अल दे बेस्ट बेगी यह भार कभी है और यह सूर्या और हमारे बीच क्या है पता है यह प्यार है सूर्या मैं आगिया यह तुम्हें कैसे पता चल गया मैं तो तुम्हारी पर्षाई को भी पहचान लेती हूँ तुम्हें लगते हैं तुम आओगे मुझे पता नहीं चलेगा तुम कब क्या बोलते हो, किसलिए बोलते हो, मैं सब कुछ जानती हूँ इस वग बस एकी बात कहना चाती हूँ, कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता ना नहीं करते हो, तो भी ठीक है, शादी कर लेना करूंगा मेरे लिए उतना ही काफी है तुम्हारे साथ नहीं, मेरी मा जिससे कहगी उसके साथ अरे, तो ठीक है, अपनी सासु मा को जाकर मना लूँगी मैं मतलब, तुम वहाँ पर भी नहीं छोड़ोगी क्या मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ने वाली जब मैं मिल गया हो, तो मुझे पकड़ोगी न सूर्या, ये शरीर भले ही तुम्हारा होगा, पर आत्मा सिर्फ मेरी है, तुम्हें मेरा ही होना है एई, तुझ में अकल की कमी है, क्या? हाँ, कमी है, क्या करीए तू? अगर कोई नहीं जीता है तो तुम दोनों को सूर्य को हूद जाना ठीक है। सब्सक्राइब दोनों को इस ब्रश से सूर्या के लिए इंद्र धनुश बनाकर देना होगा और वो ही जीत जाएगा तो पहले कौन मैं आस्टर जी यह लो शुरू करो अब चलो कि अब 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 कि सूर्या मास्टर जी ने तुम्हें दाव पर लगाया है कौन कौन आपने मुझे दाओं पर लगा दिया अरे सूर्या उसके प्यार को देखकर इस गाउं का मास्टर भी हार गया रे बिटा अब तू नहीं हारेगा इस पूरी दुन्या को घूम कर वो सूर्या उजाला देता है और जमीन हरी भरी रहती है अभी तेरे एर्दगिर्द जो भार्गवी घूम रही है ना अगर तू उसे रोशन देगा तो अच्छा होगा बेटा उससे प्यार कर दो है डाइसे इस प्यार करती हूं तुम भी मुझसे प्यार करो ना सुर्या चंद्रीका मैंने तुमसे कितनी बार का है कि मैं यह सब नहीं कर सकता ऐसा हो सकता है यह सुर्या रात के बारा बजे पीपल के पेड के निचे में तुम्हारा इंतजार करोंगे और तुमैं आना पड़ेगा अगर नहीं आया तो अगर तुम नहीं आया तो मुझे पताई कि मुझे क्या करना है चलती हूं कर दो कर दो हुआ है चंद्री का तुम समझ क्यों नहीं रहे हैं ऐसा बरताप क्यों कर रहे हो देखिए बड़े पपा आपका गोद दिवो बेटा क्या गुल खिला रहा है नहीं सर पंजी मेरी कोई गलती नहीं है मैं चंद्रिका को यहां समझाने आया था सर पंजी यह जूट बोल रहा है इसका भरोसा मत कीजिए खड़े खड़े क्या देख रहे हो इसे मारो इसकी अकल ठिकान लगाओ तुझे घर पर बताता हूं क्या समझने आये था यह क्या कर रहे हैं तू अपने बेटे को समझा दे तेरा पती मुनिया था और नीती न्याय का पालन करने वाला था इतने अच्छे खून वाले ने ऐसा गंदा खून पैदा किया है तेरा पती हमारे घर में काम करता था सिर्फ एक बक्त की रोटी के लि इसे तो मैं काट के रख देता लेकिन मैं क्या करूँ मुनिया की याद आ गई इसी लिए मैं इसे छोड़ देता हूँ आगे से याद रखना सुनो सुरज उगने से पहले तुम लोग इस गाउं को छोड़कर हमेशा के लिए बाहर चले जाओ अपने बेटे को अच्छे से समझा दो इसने जो किया है अगर दुबारा इसने करने की कोशिश की इसे गाउं में क्या पूरी दुनिया में रहने के लाइक नहीं छोड़ूंगा समझ गई चलो अरे यार मुझे लगा सूरिया आएगा लेकिन या तो यह आ रही है अब एक थू कैसा मर्द है भी तू गाउं के दस लोगों को जमा करके मेरे सूरिया को पिटवाया तुने यहां दिखा ना अपनी मर्दानगी चल दिखा ए बहुत जादा बक्वास करी है तू तेरे सामने जो खड़ा वो राम नहीं रावन है मैं भी सीता नहीं हो जो मुझे उठाकर ले जाएगा भारगवी हूं मैं घास भूस खाकर बड़ी नहीं हूई हूं तुम सब कमीनों की हट्टी पसली एक कर सकती हूं मैं जादा उचलने वाली हिरन को ऐसे नहीं छोड़ना चाहि है रवेन रेडी है क्या रेडी हो दोस्त गुद मॉर्णिंग मैडम गुद मॉर्णिंग सेट डाउन थांक्यू मैडम आज मैं आपका होमवर्ग चेक करने वाली हूं इसलिए सभी स्टूडेंट्स अपनी नोट बुक्स यहां रख दीजे और आप सभी बाहर चले जाईए भार्गवी तुमने हूंवक नहीं किया नहीं माम सूर्या तुमने नहीं किया है माम दोनों बेंच पर खड़े हो जाओ उपर खड़े होने से मुझे चक्कर आता है माम कि इधर आओ हाथ आगे करो हाथ में क्या हुआ भार्गवी मेरे पापा ने मुझे मारा था मैम सूर्या टिंचर और बैंड़ ले कर आऊ प्लीज ठीक है माम तो मैदम सर्फिस में बुला रहे हैं ऐपको ठीक है इस ए किbaj को मैंकि थ्यकों pass ए sì यह तुमने क्या किया बाहर गुई बहुत दर्द हो रहा है ना तुम्हें तुम मेरे पास होते हो तो मुझे किसी दर्द का हिसास नहीं होता कम से कम अब तो बोल दो कि तुम भी मुझसे प्यार करते हो सूर्या सूर्या कि तुम्हारी आखों में बहले ही मुझे प्यार नजर नहीं आता पर तुम्हारी धड़कनों में प्यार सुनाई देता है इतना ही काफी है अरे गोपी परसु तुझे चूट लगी थी ना जरा दिखा तो अब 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 इतने चोटे से जखम पर थोड़ा सा टिंचर डाला तो तुझे इतना चिला रहा है लेकिन भारगवी के हाथ पर इतना बड़ा जखम है धेर सारा टिंचर डालने के बाद भी उसको दर्द नहीं हुआ यह कैसे हो सकता है अरे मुर्ख इंसान उसी को तो प्यार कहते हैं अरे तू मेरी जान लेकर रहे हैं हाँ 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 हुआ है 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 इस बस एक बार बोल दो ना मुझसे प्यार करते हो शादी होने के बाद बोलतूंगा हुआ है है कि नहीं अचाहिए है कि दीपा यह पाइल दिख चरा कितनी प्यारी है न मुझे बहुत पसंद है पसंद आई तो ले ले ना पापा को बोलीगी तो दिला देंगे कोई प्यार करने वाला दिला है तो ही मैं इसे लूँगी कोई ऐसा जो मुझसे शादी करें अगर वो मुझे दिलाएगा तो बहुत पर राण अखान चक बाल झाल झाल उे लाण हुआ जिय परिय आज भाण पर आच फर राण लुझा भबंगाची पर शोली आपड़ से अजे जो, मुझा है घुझा जो अजी कर दो नहां है तर्थ न फेल का फ्रीक शो कैसा था सूपर भाई सूपर हुआ है है कल जो हुआ वो देखकर लगा कि वह एक एक्सिडेंट है लेकिन अगर मुझे पता होता कि तुने यह सब जान बूचकर किया है तो तुझे वहीं मार देता यह पूचने वड़ा दू कौन होता है क्या लगती है वो तेरी वो मेरी फ्रेंड सर्फ इस जनम में ही नह तो उसके आसपास भी तुन नजर आया न तो वहीं मार दूंगा मैं तुझे दीपा सुर्या ने मुझे अपना लिया है उसने मुझे अपना लिया है दीपा मुद्दाद नविलुगलू ये कांतव बयसिरलू येद यल्ली प्रीतियन तनसत्तू माडि दे मैं यही परूँ तो जाना जादा देर बाते मत करना जल्दी निकल जाना अगर सर को पता चल गया ठीक नहीं होगा सुर्या क्या हुआ शादी होने के बाद मैं यह टाय पहन नहीं पा रहा हूँ यार क्या तुम्हारा नाम सूर्या ही है ना जी हां मेरा नाम रेश्मा है मैं हर्मस्टर की बेटी हूं इफ यू डॉन्ट माइंड क्या अपनी कंगी दे सकते हो शूर अगर तुम मेरे हो तो तुम्हारे इस्तिमाल करने वाली हर चीज भी सिफ मेरी है कोई और चोएगा तो मैं चुप नहीं जाओंगी सूर्या इस बलून में मेरी सांसे मरीवी है जब तक तुम्हारी सांसे चलेंगी तब तक इसे बचा कर रखोगे क्या बेटा दीदी का है मामी, मामी तो खेट में गई है मामा, मामा ये जोस मेरे लिए है हाँ, तुम्हारे और भारगी भी दिदी के लिए जाओ ना, गलास देखिया हो ये भारगी दिदी को देदे ना, और ये तुम पिले ना, ठीक है? ठीक है, ठीक है, मैं समझ गई, तुम बार-बार भारगी दिदी को जूस देते हो मैं उसे शादी करूँगा ना, इसलिए मैं चोटी हूँ, इसलिए तुमने उस पर नज़र रखा है चोकलेट चाहिए न तुम्हे? हाँ, चाहिए तो जाओ, जल्दी से देख जाओ, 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 जाओ दीदी, मामा जूस लेकर आए है तुमने अल्लेडी दो-तीन बार ऐसा किया है अगर कुछ उच नीच हो गया तो उच नीच हो, इसलिए तो यह सब कर रहा हूँ भारगवी मेरी है, मेरी दोस्त, मुझे तो डर लग रहा है यार अच्छा है ना हम यावे तीदी, मैं अबी आए आए है भार्गवी भार्गवी अभी तक सोई क्यों हुई है उठ जा स्कूल नहीं जाएगी चल जल्दी उठ आई आई यह भाई साहब क्या हल चाल बैठिए बैठिए क्या बोजंग गया अभी तक घर पे ही हो खेत पर नहीं गया क्या तुम्हारी तब ये तो ठीक है एक काम करो उस बच्ची को लिकर आओ मैं नाड़ी देख कर बता दूगा सुनो ओभी भार्गवी को यहां लेकर आओ सुनिये भार्गवी हाँ आजा बेटी हाथ दिखाओ वो जंगेया मेरे साथ बाहर आओ क्या कह रहे हैं ये बस एक मिनट में आता हूँ क्या हुआ बाई साब क्या हो गया ये पूछा है तेरी बेटी अभी पेट से है क्या कहने आप बगला गया है क्या मैं सच कह रहा हूँ अगर इस बारे में तुम्हारे रिष्टदारों और गाउवालों को पता चल गया तो तेरी जब का क्या होगा नाडी सास्त्र में मुझे 25 साल का अनभव है केवल मैं नाडी पकड़ कर बता देता हूँ कि किसको क्या रोग है ये बात तुझे भी पता है मुझे जो पता चला वो मैंने तुझे बता दिया अब तुझे क्या करना है क्या नहीं करना है वो तेरी बेटी है तुँ ही कर सकता है सुना तुमने भाई साहब क्या कह रहे थे क्या बेटी पैरा किये है तुमने इसने तो नाक टार दी इकलोती लड़की है सोचके लार प्यार से बड़ा किया इसने मेरी इज़त मिट्टी में मिला दी परबाद कर दिया सब भुजंग की बेटी हाइस कुल जाकर पेट से हो गई यही बोलेंगे गाउवाले अब मैं सर उठाके कैसे चलपाऊंगा कैसे जिएंगे हम लोग अब जीना मुश्किल हो जाएगा एशुजी नहीं ऐसे बेटी मुझे नहीं चाहिए मुझे नहीं चाहिए मेरी कोई पेटी थी यह मैं भूल जाओंगा तुम भी भूल जाओ किसी सम्चान में जाकर इसका गला दबा दो और इसे दफना दो अगर कल यह मेरी आँखों के सामने आई ना तो तुम मेरी लास देखेगी क्यों किया क्यों किया तुने ऐसा अरे तुम मेरी बेटीये कहते वह शरम आ रही है जब तुम पैदा हुई थी तभी मर क्यों नहीं गई मर जाती थो चुछा हूता तुम भगवाग को चीशा दे रहा है तुम मेरी चोड़ता है तुम भार्गवी बार्गवी क्या हुआ तुझे रोम यो रही है क्या हुआ बता तो सही कि नाड़ी देखकर कहां कि मैं प्रेग्नेंट हूँ मुझे तो समझी नहीं आ रहा कि यह सब हुआ कब और कैसे मुझे पैदा करने वाले ही मुझ पर भरोसा नहीं कर रहे है अब मैं सुर्या से क्या कहूं दीपा मैं तो उससे नजरे मिलाने के लायक भी नहीं रही दीपा मैंने उससे घो दिया है सुर्या तो अपनी ही दुनिया में खुश था मैंने ही उसके साथ सबर्दस्ति की और फिर उससे प्यार का इजहार भी करवा लिया दीपा लेकिन अब मैं उसके प्यार के लायक ही नहीं रही मैं क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा क्यों भार्गवी ऐसे बाते क्यों कर रही है तू कोई तुझ पर भरोसा करे या ना करे मुझे तुझ पर भरोसा है सुर्या भी तुझ पर जरूर भरोसा करेगा वो बहुत अच्छा लड़का है वो कभी भी तेरा साथ नहीं छोड़ेगा तो टेंशन मतले है कि अरे हां मैं बताना बूल गई कल सूर्या अपनी मा के साथ नाकपूर जा रहा है उसके काका की बेटी की शादी है उसके जाने से पहले एक बार उससे मिल लेना हां सब कुछ ठीक हो जाएगा सूर्या देख भारगवी आ रही है यह पकड़ में अभी आया जल्दी आ जाना क्या बात है भारगवी क्या हुआ हो सूर्या तुम मुझे एक वचन दोगे क्या एक क्या सौ बोलो भारगवी मैं सब सूर्या अगर मेरे साथ कोई उच नीच हो गई तो तुम मेरी यादो में मत रहना तुम मुझे भूल जाना ठीक है यह भारगवी क्या होगा तुम्हें तुम्हें देखकर तो वह यम्राज भी भाग जाएगा प्लीज सूर्या जो वचन दिया है उसे निभावगे ना आज अप्रेल फरस्ट है ना यह भारगी तुम मजा कर्यों ना मेरे साथ भारगी मैं चलता हूँ जैसे मैं आजाओंगा तुम्हें एक सप्राइज दूगा जब तुम्हें तुम्हें एक सप्राइज दूगे सूर्या माश्टर जी तुझे बला रहे हैं है आज भारगवी का बद्दे है मुझे वहां पर जाना है उसके पहरों में यह पाहल बांद कर यह फूल उससे दे कर पूरी दुनिया को बताऊंगा कि मैं उससे प्यार करता हूं मैं तुमसे प्यार करता हूं भारगवी ऐसा कहूंगा तो उससे अच्छा लगीगा ना गोपी भगवान तेरे खेल निराले क्यों क्या हुआ हुआ है मेरे साथ हुआ क्या हुआ मास्टर जी आपने अचानक मुझे बुला लिया मेरे साथ आओ सुर्या बता तो मैं नहीं आ सकता मास्टर जी मैं कल मिलूंगा आपसे पांच मिनट के लिए मेरे साथ आजाओ बेटा आप मास्टर जी आप कहां लिकर जा रही हो मुझे बता यह न खाललिकर जा रहे हो प्लीस मास्टर जी गोपी अब तुभी पूछरा है इन से आप मुझे सम्चान में लिकर रहा है कोई गुजर गया है क्या मास्टर जी ओ नाके पर रंगा दादा जी बैठते थे ना वो गुजर गया क्या मास्टर जी ये बोर्ड गिरा हुआ क्यों है अब तो बता दीजे मास्टर जी क्या अबुद्या क्या है क्या है सुरिया, बस एक बार बोल दोना कि मत से प्यार करते हूं बार गोवे बार गोवे बारगवी यह तो इस ने जो दर्द कुछ दिया है उसके आगे आप जो आरे वो दर्द कुछ नहीं है बारिये आप ही कहते देना मास्टर उसके प्यार किया है तो तू आरेगा तो कोई गलब नहीं होगा उसूरिया के इर्द गुमने वाली इस भरती के लिए वो सूरिया रौश्णी देता है और तेरे असपास घुमने वाली भार्गवी के लिए तू उशाना बनता है आप नही होतो है घुमने घुमने भार्गवी उस भरती करें उन्संक बिटना एंटिगों मुझें इर मस्णाय होत एंट झाले कर सकते इत तू Якो भी अप्रपी तु भृता था कि तुम से प्यार करता हूं मुझे एक बार बोलने के लिए तुम बोलती थी ना बारकवी यह पापी वह बात नहीं समझ भाया बारकवी यह पापी वह बात नहीं समझ भाया है हाँ बारकवी यह मारकवी नहीं को उट रहाँ यह पास्टेशिये ना आपके पैयर बढ़ता हो पसे एक बार उसे उटाऔ इगी आप फूली कि तो यह यह उट जाएगी माँसरी यह इसके बिना नहीं रह सकता हूं मैं इसके बीना नह मास्टर जी लेकिन इस सुर्या की मों धर्दी थी मास्टर जी दर्दी ती इस विधी के विधान के आगे हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं बेटा इस बाहर का भी मास्टर जी मास्टर जी प्यार को खोने का दर्द वो प्यार करने वालों को यह समझ प्यार करने वालों के दिल को छीनने वाले इस विधी के खेल में हम जैसे प्रेमियो का धिक्कार है कर दो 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 क अर्प्राइब को चली को घानते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो सुर्याम अगर मेरे साथ कोई पूछनी जो गए तो तुम मेरे लादों में मत रहाएं तुम मुझे पूँ जाना ठीके? सुर्यादी जो रहाँ तो में सुर्याम अगर में हारी है? कि अगया आज तो इस तो बाई आगया यह सुरिया भारगवी के गुजरने के बाद ननिता मेरे पास आकर तेरे बारे में पूछ रही थी वो तुस्से प्यार करती है इसलिए सब कुछ बता दिया आएम सॉरिया जिस ब्रमानी मेरे किसमत ठीक से नहीं लिखी है उस माथे पर तू क्या लिखेगा क्या भाई टेरी स्टाइल देखके लगा था कि तू फाइस्टार होटल में पार्टी देगा लेकिन तू तो ढबे पे लिया आया क्या यार तू तो बहुत नो टंगी बाजे तेरी लड़की लोकल है कि फॉरण की क्या यार लड़की बड़की दिखाएगा कि नहीं अरे यह क्या यह तो सूरिया की लवर है अरे यार तुमने इसके साथ इंगेजमेंट की है पूरे साल इसके साथ इंज्वाई किया है थू तुम लोग मेरे फ्रेंड्स के लाइक नहीं अरे अरे रुकना सुरिया सुरिया अरे देखो सुरिया आ रहा है सुरिया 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 मैं लवर बॉय रंगा हूं दर्मत शान्त रहा है क्यों भे तुने पूरे साल इंज्वाई किया हमने देखा नहीं क्या बारों के बारे में बोला तो देवदास को बुरा लगा क्या सुरिया पीने के उमर में अलकोहल पीकर आ गया तो हम डर जाएंगे क्या लॉलीपॉप खाने के उमर में हमने हथियार उठा लिये हैं चल पीछे तभी क्योकि क्यों अराई बेखानि हमने पीकों पुरिया क्या पीद्स gallery युदा लगाने अराई गुरा क्या जबीन औरा ऩोला इंड शोला जिस जिसस्तागजियर हम अरा हम रलेकिए क्या अरा बलेकिए क्या जिस्ताव में पीतकि वेजल静कि-छワाम अज़ दो कि अज़ी आया बिलन्त आया च अज़, आया उह अरी दो सकत्यूग रब रह अो, हम थे आया, अ, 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 आया, वह, आया, आया, तो अज़न एत म rust प्रच storage लाई करता ही जू हुआ को होग21 conect realize भाई युञ करिक युद अमे जो डप्ष जान खर्मipुण अब हो अ बनके का युद उचाए ला युद करता हुआ अब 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 बंदार मैं हूं टिची रंगा हाँ हाँ ठीक है बताती हूं हाँ पहुंच गई देदी हुँ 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 आओ नंद्यू बैठों आप वो क्यों अश्चर हो रहा है एक जमाने में सौ दोसों के लिए अपना शरीर बेश देते थे और अब हमारी जिन्दी कैसे बतल भी यही सोच रही हो इन सब के वज़ा सूरिया है यह आप क्या कह रही है मैं सच बोल रही हूं नंदू सूरिया यहां आता था लेकिन इसके साथ सोने के लिए नहीं इसे बचाने के लिए इ दीदी हां क्या बोला तुने एक बार और बोल दीदी कितने साल हो गए इस पवित्र शब्द को सुने हुए सभी लोग दिन और गंटे रात के हिसाब से बुलाते हैं लेकिन ऐसे इस पवित्र शब्द के संबंध से आज तक किसी ने नहीं पुकारा मेरे दीदी बोलने के ब और इस मिट्टी में औरत के लिए पवित्र स्थान है एक औरत ही मा बनती है बहन बनती है चाची बनती है दादी बनती है बहु बनती है नानी बन जाती है ऐसी पवित्र औरत को अपनी जगह छोड़कर ऐसी जगह पर आने की क्या जरूत पढ़ जाती है दीदी कोई औरत चाह कि भी इस काम को नहीं करना चाहेगी कभी भी इस दुनिया में हम जैसे अनाथ औरतों को कभी कोई माँ और बहन की नजर से नहीं देखता हम किसी से मदद मांगते भी हैं तो कोई हमें नहीं समझता अचानक एक्सिडेंट में मेरे ससूर मेरे पती को सब को खो दिया मैंने और मेरी बेटी और मैं अनाथ हो गए मर जाएं ऐसा लग रहा था तब मेरी बेटी का भविश्य मेरे सामने आया मेरी आँखों के सामने आ गया इसलिए मुझ में जीने की इच्छा जागी इसलिए मैंने काम ढूंडा और उसकेबाद मैं एक कंपनी में गई वहाँ पर एक आदनी बोला मैं तुमें काम दूंगा मगर तुम्हें मेरे साथ सोना पड़ेगा उसकेबाद मैं तुमें काम क्या अपनी जिन्दगी भी दे दूंगा और तब मैं उसके साथ सो गई सुबा होने के बाद वो मुझे पांच हजार रुपए देकर चला गया और तब से मेरी ये जिन्दगी शुरू हो गई मेरी ये जिन्दगी गलत है मैं ये जानती हूँ सूरिया बीवी की जान जा रही थी तो भी हरिश्चंद्रे ने सत्य का रास्ता नहीं छोड़ा था कोई भी घटना और किसी भी समस्या में हमारे आधर्श और हमारे आत्म विश्वास की पली देना ये तो गलत है दीदी यहां धर्ती पर औरतों ने क्या कुछ नहीं कमाया है बदल जाईए दीदी अगर आप बदल जाओगी तो मैं जिस बैंक मैनेजर को चानता हूँ उससे बात करके मैं लोन दिलाओंगा उससे कोई छोटा सा गार्मेंट शॉप उपन करके आप अपने जिन्दे की बदल दीजी दीदी हमारी जैसी बेहनों के लिए सूरिया जैसा भाई होगा न तो किसी बेहन के जिन्दगी साड़क पर नहीं आएगी अगर दुनिया के सारे मर्द सूरिया के जैसे हो जाएं तो कोई औरत कभी वेश्या नहीं बनेगी मले बिल्ला होत्तो तन्दो रंगे रिच दे होरटो होगी दे हले कानद कडलुंदो वीरहदली तुम बनुंदो मरे यागो माताडी दे अगर बगवार मैंने ऐसा क्या पाप किया था जो आपने मुझसे मेरे सूरिया को दूर कर दिया मेरा दिल कहता है कि कि सूरिया यहीं कहीं है यह सच है ना सुनो नंदो मेरी नानी कहती थी कि अगर हम किसी को डिच्ची मारेंगे ना तो वापस मारनी नहीं चाहिए ने तो उस जगह पर सिंग उख जाते हैं झाह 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 सरी गमागारी सानीरी अच्छा यह बता तुमने एंगेजमेंट रोखने को क्यूं कहा था बताओ मुझे इन सबका कारण तो तुम्हारे पिता जी थे उस दिन एंगेजमेंट फिक्स करने की बात कहकर तुम मेरी बेटी को छोड़ दोगे तो अच्छा रहेगा बेटा मैं कारण पूछ सकता हूँ अंकल तुम्हारी कुंडली में तीसरी शादी होने का योग मैंने देखा और यह मोझे पता है बेटा और अभी अल्रेडी एक गुजर गई है ना और यही वजह है कि मैं तुम्हें मेरी मेरी बेटी को छोड़ने के लिए कह रहा हूं सुर्या में यहाँ मेस है क्योंकि मेरी बेटी तुम्हें सच में बहूत प्मालनी होगा सुर्या इसकतला प्लीॅ funky सब थीक है पर कुंडली में अइसा क्या था उस गलत कुंडली की वज़ा, डी के है ऐसा मुझे कोली नहीं बताया था, इतना ही नहीं, मेरी भारगवी की मौत का कारण वही है ऐसा मुझे पता चला, इसलिए मैं उसे मारने के लिए गया था, लेकिन मुझसे पहले ही कुद्वाल ने उसे मार दिया था इस धर्ती पर जीने के लिए ये काबिल नहीं था, इसलिए इसे खत्म कर दिया, सूरिया, तेरा प्रेम लोग है, हमारा पापियों का लोग, तेरी दुनिया में प्यार करने वाले मिलेंगे, और हमारी दुनिया में सिर्फ मारने वाले मिलेंगे, तो अपनी दुनिया में रहे चलो तो फिर हम दोनों एंगेजमेंट कर लेते हैं तुम तो मंगल सूत्र बान चुके हो अब तो सीधर सुहाग रात मनाएंगे कर दो चुके हो अब तो सीधर सुहाग रात मनाएंगे एंगे लोगा साफ़ारा रात मना चुके हो अब तो सीधर से खागए रात मनाएंगे लोगा झाल झाल